कुछ बंदा जैसे ही कॉम्पिटिटिव एग्जाम देता है, GATE exam, NEET exam, IIT exam, जो भी एग्जाम देता रहता है, सिविल सर्विस, इंजीनियरिंग सर्विस, और एक बार एग्जाम देने के बाद वो थक जाता है कि शायद मेरे से हो नहीं पा रहा है, डीमोटिवेट फील करता है, ठीक है, ये सब होता रहता है। जबकि लॉ ऑफ नेचर कहता है, नेचर से अच्छा जो टीचर है इस धरती में है नहीं। तो आप हर चीज नेचर से सीख सकते हो। आप देखो कि जैसे अगर हमने देखे कि ये चीता है, टाइगर है, जितना भी एनिमल है जो इसको शिकार करना होता है, ऐसा नहीं होता है कि जब भूख लगा उसी टाइम में वो टारगेट करे। वो बहुत देर से टकटकी ला के बैठा रहता है कि कब मेरे पास एक शिकार आएगा। एंड उसके यही है preparation, this is the preparation stage कि पहले हमें देखते रहना है कब मेरे पास अपॉर्चुनिटी आएगा, कब नोटिफिकेशन आएगा, कब रिक्रूटमेंट होगा। लेकिन उसके बाद भी जितना बार ये ट्राई करता है, जितना बार ट्राई करता है, ये देखा गया जो चार बार अगर ये ट्राई करे, ऐसे टकटकी मार के लग के बैठे रहने के बाद भी अगर फोर टाइम्स, चार बार अगर ये ट्राई करे, उसमें एक ही बार वो पकड़ पाता है शिकार और तीन बार उसको FAILURE हो जाता है। मतलब आप देखो ट्वेंटी परसेंट केस में इसका FAILURE हो जा रहा है। और स्टूडेंट चाहता है मैं एक ही बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम दूंगा और पहली बार में ही मुझे निकाल लेना है। हाँ, हो सकता है, ऐसा नहीं कि हर बार इसका FAILURE हो जाएगा। उस चार बार में पहली बार में सक्सेस हो सकता है, सेकेंड टाइम भी सक्सेस हो सकता है, थर्ड टाइम हो सकता है, फोर्थ टाइम हो सकता है। तो क्या ये स्वीकार करना छोड़ दे कि मेरे से नहीं हो पा रहा है? ठीक है, तो बात यह है नेचर से आप सीखो कि दुनिया में जिसको भी सक्सेस मिलना है, and this is competition, this is competition, इसका जीने का कंपटीशन और उसका खाने का कंपटीशन, तो ऐसी हमारे लिए भी कंपटीशन है। तो आप तो अकेले नहीं हो, सारे लोग प्रयास कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं हो सकता कि आप पहली बार में सक्सेस नहीं ला सकते, पहली बार में भी ला सकते हो। लेकिन एक बार में सक्सेस नहीं आया इसका मतलब नहीं होता है कि आप सक्सेस नहीं ला सकते। दूसरा बात होता है, नेचर को देखो, सेवेंटी परसेंट एरिया हमारा वाटर है, तो जो बारिश होता रहता है तो क्या समुंदर के ऊपर नहीं होता है? तो ब्रह्मा जी ने जो सिस्टम बनाया कि देखो ये जो बारिश भी होगा ये समुंदर के ऊपर ही, तो वहीं का वाटर वेपोराइज हुआ, वहीं पे आके गिर गया। तो क्या मैं कह सकता हूं सेवेंटी परसेंट वेस्टेज जा रहा है? जितना टोटल बारिश हो रहा है उसका सेवेंटी परसेंट उसी समुंदर के ऊपर वापस आ जा रहा है, तो सेवेंटी परसेंट वेस्टेज हो जा रहा है। That is the waste of nature. Nature का लॉ ही है ज्यादा वेस्टेज होगा। नेचर का लॉ कहता है ज्यादा वेस्टेज होगा, नेचर का लॉ कहता है ज्यादा FAILURE होगा। सक्सेस आपको एक ही बार चाहिए।
मैंने आईएएस बना हूं, आईएएस में टॉप किया हूं, GATE में टॉप किया हूं, लेकिन इसका मतलब नहीं है कि मुझे पहली बार ही कर लेना है। भाई ऐसा क्यों करना है? आपको सक्सेस तो एक ही बार चाहिए ना, और उस सक्सेस के पहले FAILURE होगा। नेचर कहता है, नेचर से सीख लो, FAILURE होगा, लेकिन इसका जो 30% जो बारिश हमारा धरती में हो रहा है, जो हमारा लैंडस्केप में हो रहा है, उसके उससे हमारा जिंदगी भी बन जा रहा है, उससे हमारा आ, जो जो जरूरत है वो हमारा पूरा हो जा रहा है। मतलब जितना सक्सेस हो रहा है that is sufficient for the nature. तो आपका भी लाइफ में जितना FAILURE होगा उससे कोई मतलब नहीं है, जितना सक्सेस होगा that is sufficient for nature. लेकिन प्रयास करते रहना है, कहीं एक बार में हार गया तो छोड़ नहीं देना है। तो एक बार में हार गया तो छोड़ दिया तो नहीं होगा। नॉट ओनली दिस, अब नेचर से मैंने बहुत सारे और भी एग्जांपल दे सकता हूं। आप देखो कि एक, एक पेड़ में कितना सीड पैदा हुआ एंड ए सीड जो उड़ता जा रहा है, कभी हवा में उड़ता जाता है, कभी कोई कबूतर उसको लेके जाता है, कभी कोई पक्षी उसको लेके जाता है, कभी इंसान लेके जाता है, लेकिन इसमें इतना नंबर्स पैदा हुआ, इतना नंबर्स ऑफ सीड पैदा हुआ कि इसका जितना सीड पैदा हुआ वो चारों तरफ में जा रहा है। क्यों? क्योंकि नेचर है वेस्ट का, नेचर में वेस्ट होगा, नेचर को पता है, नेचर को पता वेस्ट होगा कि ये जहां पे जाके रुकेगा ऐसा नहीं होता है वहीं पे सक्सेस मिल जाए। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, ये जहां पे जाके रुकेगा ऐसा नहीं होता है कि इसी में सक्सेस हमें मिल जाए। तो इसके चक्कर में आपको ध्यान रखना है, जस्ट ए मिनट, इसके चक्कर में हमें ध्यान रखना है। तो हमारा जो नेचर है वो हमेशा किसका नेचर है? सर वेस्ट का नेचर है। इस धरती किसका है? सर वेस्ट का धरती है। तो मतलब वेस्टेज होगा, मतलब तुम जितना प्रयास करोगे उसमें ज्यादातर वेस्टेज होगा, ये नेचर कह रहा है। नॉट ओनली दिस कि ऐसे पेड़ पौधा के लिए है कि पेड़ पौधा चल नहीं सकता इसलिए इसका सीड जहां गिरेगा वो हो सकता है कि जहां पे फर्टाइल लैंड नहीं है, जहां पे उसको पानी नहीं मिला, जहां पे उसको अच्छा सीड, अच्छा जमीन नहीं मिला, ऐसा हो सकता है। तो आप सोच सकते हो कि ये जो चीज है ये मूव नहीं कर सकता इसलिए ज्यादा पैदा होता है क्या? नहीं नहीं, जो मूव कर सकता है, जैसे देखो अगर एक मछली है, मछली जो अंडा, मछली का जो अंडा आता है तो उसमें कितना क्वांटिटी रहता है?
ह्यूज क्वांटिटी होता है, तो इतना ह्यूज क्वांटिटी क्यों, इतना नंबर ऑफ अंडे क्यों? क्योंकि इसको भी पता है ना तो सारा अंडा से छोटा मछली पैदा होगा, कुछ मछली, कुछ अंडा जो है दूसरा, अ, मछली खा जाएगा, उसके बाद जो छोटा-छोटा मछली निकलेगा उसको कोई खा जाएगा। लेकिन उसके बाद भी अगर इसको सर्वाइव करना है, इसका नेक्स्ट जनरेशन को सर्वाइव करना है, इसका मतलब है नंबर ऑफ क्वांटिटी बहुत ज़्यादा पैदा करना है। तो कितना हुआ, जितना अंडा पैदा हुआ था उसका कितना का ही सक्सेस हुआ, हुआ। अब ये जो चीज है कि क्या ये अंडा देना छोड़ दे, तो ये नेचर से हमें सीखना है कि भाई जितना भी हम प्रयास करेंगे, जितना भी हम कोशिश करेंगे, पूरा हमारा खत्म नहीं होगा, लेकिन ज्यादातर जो हमारा प्रयास है वो FAILURE कराएगा। And that is the nature, और नेचर में यही होता है। इसलिए आप ध्यान रखें कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अगर आपको सक्सेस लाना है तो आपको वो नहीं देखना है कितना एफर्ट मेरा वेस्ट गया, क्योंकि law of nature, law of waste कहता है ज्यादा एफर्ट तुम्हारा वेस्ट जाएगा, ज्यादा एफर्ट वेस्ट ही जाता है। लेकिन कंटिन्यूअस अगर हम प्रयास करते रहे, वो जो एक सीड है, वो जो एक ब-, मछली का अंडा है, उसी से ये बन जाएगा, वो एक से ही हो जाएगा। हमारा ऐसा जरूरत नहीं है कि हमें सारे, आ, सीड को, ज-, फा-, सारे सीड से पेड़ पौधा पैदा हो, ये भी जरूरी नहीं है। सारे सीड जो है हमारा सक्सेस मिलेगा, ये भी जरूरी नहीं है। तो आपका एफर्ट से जो आप एफर्ट डालते हो, लेकिन उसका अगर एक भी, जितना सीड पैदा हो उसका एक भी अगर, अ, ठीक से पो-, पहुंच गया, एक भी अगर ठीक से उससे पेड़ पौधा ठीक जगह में पहुंच गया, ठीक लोकेशन में पहुंच गया, ठीक टेम्परेचर में पहुंच गया, तो वो गैर-, वो आपका जो नेक्स्ट जनरेशन है उसके लिए सफिशियंट है। मतलब आपका जितना भी एफर्ट है उसमें एक एफर्ट जब आपका रंग लेके आ जाएगा तो आपका लाइफ बन जाएगा, बन जाएगी। तो इसलिए ये बात ध्यान रखें कि ये नेचर का लॉ है कि ज्यादा वेस्टेज होगा तो आप अपना जो एफर्ट डालते हो सारा एफर्ट रंग लेके आएगा, ऐसा बात नहीं है। अभी कुछ लोग कहते हैं, जैसे, अ, अभी आया है कि हम हिस्ट्री पढ़े थे, हम जियोग्राफी पढ़े थे, अ, क्लास 9 में, क्लास 10 में, 8 में, ये सब जो चीज़ है इसका हमें क्या यूज़ है। कोई बोलता है कि हमने ए प्लस बी का होल स्क्वायर पढ़े थे, अ, इसका क्या यूज़ है, ट्रिगोनोमेट्री पढ़े थे, क्या यूज़ है। ये सब लोगों का जो है पता नहीं है कि ज़्यादातर हमारा जो एफर्ट है वो वेस्ट जाएगा।
बट अगर उसका यूज सीखना है उसके लिए हायर स्टडी करना पड़ेगा, तब ना यूज सीखोगे। अब हर चीज का, जैसे मैंने साइंस पढ़ता पढ़ा हूं, मैं इंजीनियरिंग पढ़ा हूं, आप इंजीनियरिंग पढ़े हो, जो साइंस पढ़े हो, आपको पता है जितना हायर स्टडी करते जाओगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर इक्वल टू उसका जरूरत पड़ता है भाई, उसके बिना दुनिया में कुछ हो नहीं सकता। ठीक है, पाइथागोरस प्रिंसिपल तो उसका यूज करना पड़ता है हमें। अगर कोई सिविल इंजीनियरिंग कर रहा है तो उसको भी यूज करना पड़ता है, अगर बिल्डिंग का कुछ भी कंस्ट्रक्शन करना होगा, कुछ भी मेजरमेंट करना होगा उसके लिए। तो इसका मतलब क्या होता है कि यूज सारे का है, लेकिन वो उसी वक्त में उसी आदमी के लिए यूज नहीं है जो उस फील्ड में ना रहा। तो क्या हुआ कि हमने अगर पढ़े थे हिस्ट्री तो क्या मेरे लिए वो वेस्ट नहीं है? मैंने जो पढ़ा था जियोग्राफी तो मेरे लिए वेस्ट नहीं है, क्योंकि मैं तो उसका हायर स्टडी किया ही नहीं हूं। तो इसका मतलब क्या होता है कि क्या इसका मतलब हमने पहले से ही बचपन से हमने बता दे कि किसी को कुछ ना सीखना पड़े, तो उसमें क्या होता है कि सब कुछ सिखाया जाता है। That is very systematic thing. एक बच्चे को सब कुछ सिखाओगे तभी तो उसको पता चलता है कि मुझे साइंस में जाना है, अब मुझे साइंस में जाना है, किसी को आर्ट्स में जाना है। जिस बंदा ने हिस्ट्री में पीएचडी कर रहा है उसके लिए वो यूजफुल, यूजफुल है, फिर उसके लिए वो ए प्लस बी का होल स्क्वायर आपका वेस्ट हो गया। मतलब हर चीज में आप ध्यान रखिए कि हम जितना भी पढ़ाई करते हैं उसमें भी हमारा बहुत सारे वेस्टेज रहता है। ठीक है, उसके बाद भी मुझे जितना पढ़ना पड़ा, मैं साइंस का जो मैथमेटिक्स जो सीखा था, मैंने जो साइंस सीखा था, मैंने अगर बायोलॉजी सीखा था, उसका मेरे लिए कोई यूज नहीं है, पर मेरे लिए लाइफ के लिए यूज है, लेकिन हमारा जो पढ़ाई है उसका हायर स्टडीज है उसमें मुझे तो कोई यूजफुल नहीं ले-, मिला ना, तो क्या उसको ना पढ़े? भाई यही बात होता है, नेचर कहता है कि भाई एक क्लास टेन तक जो हम पढ़ाई करते हैं वो बहुत ही जनरलाइज स्टडी होता है, वो तो सबको आना चाहिए, ये बात आपको सबको पता होना चाहिए। अगर हमें कुछ नहीं पता, जियोग्राफी हम पढ़े ही नहीं हो, तो हमें पता ही नहीं होगा दुनिया में कितना कंट्री है, ठीक है, हम कहाँ जा रहे हैं, तो हमें अगर कभी घूमने जाना है वो पता नहीं चलता किधर जाना है। तो ये सब चीज़ के लिए क्या चाहिए, तो आपका सिस्टमेटिक प्रोसीड्योर चाहिए, स्टडी चाहिए। तो उसमें क्या होगा कि अगर मैंने उसका हायर स्टडी नहीं किया तो फिर हमें लगता है कि वो वाला चीज़ हमारा वेस्टेज चला गया। और नेचर भी कहता है कि आप जो कुछ भी करोगे कुछ अमाउंट तो वेस्ट जाएगा, और कुछ अमाउंट नहीं ज़्यादा अमाउंट। इसलिए हमारा जो एफर्ट रहता है उस एफर्ट का ज़्यादा वेस्ट जाता है, बट जितना सक्सेस लेके आता है वो हमारा ज़िंदगी के लिए सफिशिएंट है। जितना सीड पैदा हुआ सारे को जर्मिनेशन होने का जरूरत भी नहीं है, सारे प्लांट बनने का जरूरत नहीं है, उसका जितना बनेगा दैट इज सफिशिएंट। जितना म-, मछली का अंडा पैदा हुआ सारे से दूसरा, दूसरा मछली बनने का जरूरत नहीं है, जितना उससे सक्सेस आएगा that is sufficient for the next generation. अगर हमने देखा कि वो हमारा वाटर बॉडी है तो इसमें 30% भी हमारा जो लैंडस्केप के ऊपर बारिश हो रहा है that is sufficient for the mankind, that is sufficient for the nature, that is, that is sufficient for the, uh, plants. तो इसका मतलब क्या है, 70% वेस्टेज होने के बाद भी फिर भी हमारा जो काम है वो प्रॉपर चलता है, वो हमारा धरती ठीक से काम कर जाता है, फंक्शन कर जाता है। इसका मतलब ज़्यादा वेस्टेज होने से भी फिर भी ये 4 बार शिकार करने जाता है, उसमें एक बार उसको सक्सेस मिलता है, लेकिन उसके बाद भी वो जिंदगी बिता लेता है। तो इसका मतलब क्या है कि इसका प्रॉपर प्लानिंग करना पड़ता है। ऐसे नहीं कि शिकार ऐसे हो जाएगा, क्योंकि this is a competition, pure competition. तो competition between, uh, this, uh, two animals, उसके मतलब क्या होगा कि ये कंपटीशन में भी बहुत सारे केस में ये, ये धोखा देके चला जाएगा, जबकि ये लोग पूरा प्लानिंग करता है, पूरा धीरे-धीरे टा-, टारगेट करता है कि कहां से अटैक किया जाए सो दैट वो भाग ना पाए। इतना सारे करने के बावजूद तब भी टू, से, थ्री, मतलब 75% टाइम उसका FAILURE होता है। अब सोचो आउट ऑफ, जैसे देखा गया कि out of 4 attack only 1 attack successful होता है, लेकिन उसका उस 1 अटैक से सफिशिएंट है, क्योंकि ये जो टाइगर होता है और जैसे चीता होता है, इन लोगों को 4 दिन में एक अगर शिकार मिल गया, ठीक है, 4 दिन में, एक दिन में हर रोज जरूरत नहीं होता है, 4 दिन में अगर एक मिल गया तब भी इसका जिंदगी चल जाता है। तो मतलब इसको जीने के लिए भगवान ने ऐसे ही बनाया कि भाई 4 दिन के अंदर अंदर तुमको ढूंढना है। तो क्या 4 दिन वो सोते रहे? वो हमेशा टकटकी लगा के बैठे रहता है, कब मेरे पास शिकार आएगा, फिर उसको हम अटैक करेंगे। तो उसके हिसाब से वो ऐसा नहीं था अभी खाया तो अभी दूसरा शिकार मिलेगा तो नहीं करेगा, ऐसा भी नहीं है, क्योंकि इसको भी पता है कि मेरा सक्सेस रेट कितना है, सेवेंटी, अ, 25%। तो 25% सक्सेस रेट में अगर हमें हमेशा चाहिए सामान, हमेशा हमें खाने का खाना चाहिए, तो इसका मतलब हमें अटैक करना पड़ेगा जब मुझे अपॉर्चुनिटी मिलेगा, जब मुझे मौका मिलेगा। ये मौका हमारा जैसे देखो कि अभी भर भर के मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, बाकी में भी आया है, बट मैकेनिकल में सबसे ज़्यादा पीएसयू आता है। ये आपको सबको पता है कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग में सबसे ज़्यादा पीएसयू का नौकरी आता है। एंड, uh, बाकी भी जो ब्रांचेस है उसमें कम आता है, जैसे, uh, इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, सिविल हो गया, इसमें पीएसयू का नंबर कम है, बट ये मैक्सिमम तो मैकेनिकल में है। अब क्या हुआ कि मैकेनिकल में इतना होते हुए भी कुछ नोटिफिकेशन आ ही नहीं रहा था, मतलब एकदम श्रिंक हो गया था। अब जब श्रिंक हो गया तो कट ऑफ मार्क्स बढ़ गया था। अब क्या हुआ ना, लास्ट 2-3 ईयर से, क्योंकि, अ, 2 ईयर से जैसे आपने देखा अभी इलेक्शन का माहौल चल रहा था, तो उसके चक्कर में भर भर के नोटिफिकेशन आया, भर भर के जो बंदा भर भर के preparation कर रहा था और कुछ नहीं मिल रहा था, सारे बंदा जो ढंग का preparation किया था सबका नौकरी अभी मिल चुका है। मेरा जितना भी स्टूडेंट है जो सीरियसली preparation कर रहे थे और लगे रहे थे, लगे हुए थे, उसका सबको नौकरी मिल चुका है।
इसके बाद होता है कि जो नया स्टूडेंट आ रहा है, कट ऑफ मार्क्स कितना चला गया था पता है? 45। मैकेनिकल का GATE का पीएसयू में कट ऑफ मार्क्स चला गया, जनरल कैटेगरी 45 चला गया था। अभी हम 60 के आसपास उम्मीद कर रहे हैं। तो मतलब आप अगर 60 मार्क्स भी लेके आओगे तब भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा, पीएसयू में आपको जॉब मिल जा रहा है। तो ये जो चीज हुआ है कि जो बंदा अगर उस एक साल पहले जब आपका नोटिफिकेशन नहीं आ रहा था तब दुखी होके जिसने छोड़ दिया preparation, उसके लिए कुछ नहीं मिला, उसका सब कुछ वेस्ट हो गया। तो ज्यादा वेस्ट होगा हम मानते हैं, बट फिर भी ऐसा नहीं है कि आपने सब कुछ वेस्ट करके बैठे और सब कुछ वेस्ट होता है। ऐसे ही आ, मैं जा रहा था अभी कहाँ पे, पहाड़ों में एक, तो एक पहाड़ों में चढ़ रहा था, तो उसमें क्या हुआ कि आ, गाड़ी लेके बहुत ही एक टफ ट्रेन में चलना पड़ रहा था, बहुत ही टफ, एकदम ऐसे गड्ढा ऐसे करके ऊंचा रास्ता हुआ है। तो पहले मैंने वहाँ का लोकल जो लोग है उन लोगों से पूछा कि क्या इस रास्ते के ऊपर से गाड़ी चलती है? तो मुझे उन लोगों ने बताया कि देखो यहाँ पे जो पहाड़ का ड्राइवर है वो गाड़ी चला सकता है, आप नहीं। <laughs> ठीक है। तो मैंने बोला मैं पहाड़ में रह चुका हूँ दो साल मैंने हिमाचल प्रदेश में, वो भी कहाँ पे, नापथा झगड़ी जो किन्नौर जहाँ पे सेब होता है। ये शिमला मिमला तो आप जाते हो, शिमला से और जाना पड़ता है, मतलब छः छः सात सात घंटे और जाओगे ऊपर में तब जाके आता है नापथा झगड़ी जो किन्नौर डिस्ट्रिक्ट है, जहाँ पे बहुत अच्छा सेब होता है। तो मैंने बोला मैं उस ट्रेन में रह चुका हूँ। तो फिर बोला हाँ फिर आप चला सकते हैं। तो फिर मैंने क्या किया, मैंने गाड़ी लेके अपना कार लेके उसमें चढ़ाना शुरू किया और वो बहुत ही टफ ट्रेन था, ये एकदम आसान वाला नहीं था, बहुत ही टफ था। अब क्या है, टफ कितना था, दैट इज वन किलोमीटर से आसपास, वन किलोमीटर के आसपास ऐसे करके चढ़ना है, फिर ऐसे करके चढ़ना है, बहुत मुश्किल है उसमें चढ़ाना। मेरे सामने एक दूसरा बंदा और उसका फ्रेंड, ठीक है, फ्रेंड दो था, मतलब वो बंदा एक गाड़ी चला रहा था और दो और बंदा था, ये लोग नीचे नीचे चल रहा था और एक बंदा को दिया तो उसी का गाड़ी था, वो चढ़ा रहा था। चढ़ा चढ़ा के मान लो हमें दस ऐसे ट्रेन पार करना है, दस बार ऐसे करना है बहुत ऊंचाई में, तो दस बार वो कर लिया, ठीक है। लास्ट में जस्ट एक और बचा था, वहां पे बंदा दम तोड़ दिया, मुझे बोला आप निकल जाओ, ठीक है, बोला मैं पीछे गाड़ी साइड कर रहा हूं, आप साइड से निकल जाओ, क्योंकि वहां पे साइड करना भी बहुत मुश्किल है। तो वो आगे जा रहा था, तो मैंने उसका बहुत दूर पीछे पीछे जा रहा था, फिर देखा ऊपर में जाकर रुक गया, तो मैंने फिर थोड़ा हॉर्न दे के आगे बढ़ा कि क्या हुआ, तो उसने बोला आप निकल जाओ, ठीक है, मैं थोड़ा गाड़ी ऐसे साइड करता हूँ, आप निकल जाओ। तो वो गाड़ी साइड किया, निकल गया। निकलने के बाद सिर्फ एक और टर्न था, फिर उसके बाद पूरा प्लेन आ गया।
मतलब बंदा क्या किया, पूरा आठ नौ दस जो टर्न है वो पहले पार किया, पार करके सक्सेस के बिल्कुल पास आ गया। फिर उसके बाद लास्ट वाला जो एफर्ट डालना था उसमें वो जाके थक गया। और हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने वाले का यही होता है, वो पहले शुरू करता है, शुरू करके बहुत टफ चीज पार करके आ जाता है, पार कर करके जब लास्ट में एक दो और बचा होता है ठीक उसी में वो आ, इसको गिव अप कर देता है, ठीक है। तो वो बंदा को देख के जो मतलब मतलब उस बंदा को देख के मुझे जो ये लगा कि मैंने देखा कि भाई ये एक और टर्न आगे ऊपर चढ़ जाते हैं, उसके बाद में हाँ बहुत अच्छा रास्ता नहीं था बट उतना टफ नहीं था, थोड़ा सीधा हो गया था। तो मतलब जो बंदा को जो बंदा को ऐसे लगता है कि भाई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में मैंने आया हूं और आज मैंने preparation शुरू किया, इसी बार मुझे निकाल लेना है, हो सकता है इसी बार निकल जाए, क्योंकि ये टारगेट ऐसा नहीं होता हर बार आ जाएगा। बहुत सारे केस में पहली बार में भी मिल जाता है, बहुत सारे केस में दोबारा अटेम्प्ट लेना पड़ता है, बट दोबारा अटेम्प्ट लेने के लिए फिर दोबारा preparation, ये नहीं कि एक छूट गया तो दू, दूसरा तरफ में दौड़ दौड़ लगा दो, कहीं ना कहीं तो हिरन मिल ही जाएगा, ऐसा नहीं होता है। उसके लिए जैसे एक भाग गई तो एक भाग भा, भाग के चला गया, तो उसके बाद दोबारा उसको फिर सेम प्लानिंग करना पड़ता है, सेम उसको पहले टकटकी लगा बैठना पड़ता है, उसके बाद सेम ऐसे टारगेट देना पड़ता है, कौन सा लोकेशन से अटैक किया जाए वो सारे देखना पड़ता है, देखने के बाद वो अटैक करता है, उसके बाद हो सकता है दोबारा मिले, हो सकता है तीसरा, बट आउट ऑफ फोर टाइम्स उसको एक बार मिल ही जाता है, उसका जिंदगी बन जाता है। सेम तरीका है हमारा कॉम्पिटिटिव एग्जाम में preparation का। इसलिए जो भी बंदा गिव अप कर देता हो, थोड़ा सा पढ़ते हो उसके बाद छोड़ देता हो, इसके लिए एक, एक ही मैसेज है, आप अपना preparation जारी रखो। मैकेनिकल इंजीनियरिंग में 50 से ज़्यादा एग्जाम है, अभी मैकेनिकल स्टूडेंट के लिए 50 से ज़्यादा एग्जाम है। एक, एक आई GATE है, एक IES है, उसके साथ साथ और 50 डिफरेंट एग्जाम है। मतलब सर और 50, 50 से भी ज़्यादा है, ठीक है, तो और 50 से भी ज़्यादा होता है। मैं आपको दिखाता हूं, एक मिनट, जस्ट ए मिनट। तो आप देखो कि आपको कितना, कितना एग्जाम देने का मिलता है। जैसे एसएससी जेई का अभी एग्जाम होने वाला है, HPCL, BPSC, APSC, you can take screenshot also, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इतना सारे एग्जाम आता रहता है और आप क्या करते हो, स्टूडेंट का क्या हाल है, जैसा भी मॉयल का एग्जाम होगा 2 जून को, नोटिफिकेशन कब आया था सर? जस्ट uh, एक दो, दो महीना पहले। क्या 2 महीने में आप मैकेनिकल का preparation कर सकते हैं? आप प्रॉब्लम आ गया कि 2 महीने में नहीं होगा, फिर कैसे होगा? तो अगर आपने preparation पूरा लगातार जारी रखे तो फिर हो जाएगा। मतलब जैसे आपने GATE का preparation किया एक साल, तो पूरा सब्जेक्ट के ऊपर, पूरा अपना मैकेनिकल जो सिलेबस है उसके ऊपर आपका पकड़ है ना, फिर आपको थोड़ा रिवीजन करना है और थोड़ा नॉन टेक देख के चले जाना है, तो आपको नौकरी मिल जाएगा। बट जो बंदा 2 महीने में करेगा उसका कुछ नहीं होगा।
That is I am saying कि आपका एफर्ट जो है ज़्यादातर वेस्ट जाता है, लेकिन जो रंग लाता है, जो सक्सेस लाता है, उसी में हमारा काम हो जाता है। मोबाइल में नौकरी मिलेगा, तुम्हें क्या टेंशन है, तुम्हारा बाप GATE में नहीं हुआ तो क्या जाता है, मोबाइल में हो गया ना। आप बोला नहीं नहीं, अभी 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 और भी आया है, अभी आरपीएससी है, आपका ईसीआईएल है, इसका 20 मई तक था लास्ट डेट, ठीक है, अभी खत्म हो गया। एक्चुअली वो ये किया गया था, ये D C D F C C I L है, यह भी आया है नोटिफिकेशन, एस एस सी एल है, इसका भी नोटिफिकेशन आया है। तो इसका नोटिफिकेशन जैसे आएगा, जैसे बार्क का भी इंटरव्यू चल रहा था, अभी इंटरव्यू खत्म हुआ है, इसके बाद एनपीसीएल का भी इंटरव्यू हो रहा है। तो मतलब क्या है कि आप इसरो का इंटरव्यू हुआ है, तो मतलब क्या है कि आप देखो, आप देखो कि जितना भी बंदा इंटरव्यू हो रहा है इसरो का, जितना भी बंदा ऐसे करता है कि ये जब एग्जाम का नोटिफिकेशन आएगा तब मैंने पढ़ाई शुरू करूंगा, उसका कभी सक्सेस नहीं मिलता है। Learning is a continuous process. आपको पूरा मैकेनिकल के ऊपर आपको पकड़ लाना है। उसके लिए मैं एक ही चीज बोलता हूं, बंदा GATE का preparation का टारगेट कर लें। GATE एग्जाम दिया आपको थर्टी थर्टी पीएसयू का, वो GATE में अच्छा कर लिया, थर्टी थर्टी पीएसयू में आपको रिक्रूटमेंट हो जाएगा। अगर GATE में अच्छा नहीं हुआ तो आपका सिलेबस में पकड़ा गया, आप उसके बाद उसको रिवीजन करते रहे और जैसे ही कोई एग्जाम आए उसको फोड़ दे। एक बहुत सारे बच्चे, मैंने बोला था ना अभी कि क्यों इतना बच्चे का सक्सेस हुआ है, ये 50 से ज़्यादा एग्जाम है जो GATE के थ्रू जो थर्टी पीएसयू लिया तो लिया ही है, उसके बाद ऐसे 50 एग्जाम हुआ है लास्ट वन एंड हाफ ईयर में, उसमें भर भर के रिक्रूटमेंट हुआ है। तो मैकेनिकल का जो भी बंदा थोड़ा सीरियस preparation किया था उस सबको नौकरी मिल चुका है, ठीक है। आप बोला जो जाने जब मैंने छोड़ा, इधर छोड़ा उधर भागा, ऐसे करके जो कर रहा है, ऐसे वही है ना कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपका लगातार प्रयास जारी रखना है, और आपने अगर बीच में छोड़ दिया फिर आप सब कुछ भूल गए, फिर दोबारा शुरू किया, इसका नोटिफिकेशन आ गया, तो फिर कैसे होगा। तो इसलिए आपको लगातार प्रयास करते रहना है एंड आपका जैसे ही एक मौका मिलेगा उस मौका में आपको अटैक कर देना है, और जैसे अटैक कर दोगे आपको सक्सेस मिलेगा ही मिलेगा, ये गारंटेड है। लेकिन वो है छोड़ू टाइप का जो बंदा है उसका कोई गारंटी नहीं है। तो ये बात ध्यान रखें, इस धरती में नेचर जो बना हुआ है वो वेस्ट के लिए बना हुआ है। ज्यादातर एफर्ट सबका वेस्ट होता है, नॉट ओनली इंसान का, नॉट ओनली कॉम्पिटिटिव का, नॉट ओनली किसी का, सबका इस धरती में ज्यादा वेस्ट होता है। And that is the nature है जो वेस्ट करता है, ज्यादा वेस्ट होगा, ये नेचर का लॉ है।